नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, हर भाई बहन के लिए यह वीडियो इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बाल विकास के अंतर्गत बालक की अवस्थाओं से संबंधित पूरा निचोड़ यहाँ पर बताने वाले हैं कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से बनते हैं, किस टाइप से बनते हैं। और आपके बाल विकास के अंतर्गत जो अवस्थाएँ होती हैं बालक की, तीन अवस्थाएँ होती हैं। शैशवावस्था होता है जो जन्म से लेकर छः वर्ष तक होता है। दूसरी अवस्था होती है बाल्यावस्था, छः से बारह वर्ष तक होती है। तीसरी अवस्था होती है किशोरावस्था से किशोरावस्था यानी बारह से अठारह वर्ष तक। ये इन्हीं में से क्वेश्चन भी, ये तो सिंपल क्वेश्चन है, इन्हीं में से भी एक दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात साथियों, अगर आप C TET, M P TET, REET, T T, U P T T, C TET यानी कि शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो बेस्ट शिक्षा पात्रता परीक्षा चैनल आपको rocking information YouTube with Vijay sir, यहाँ पर आपको साथियों फ्री शिक्षा में के साथ सरकारी नौकरी के लिए सफल कराया जाता है। तो हर भाई बहन के लिए यह इंपॉर्टेंट है, आपके फैमिली के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले बात करेंगे शैशवावस्था से जन्म से लेकर छः वर्ष तक की शैशवावस्था की बात करेंगे। देखिए बाल विकास की अवस्थाएं जो है, पहला हम यहाँ पे बात करेंगे बाल विकास की अवस्थाएं, ठीक है। और बाल विकास की अवस्थाओं में आपका आता है सर्वप्रथम शैशवावस्था, जो आपका जन्म से लेकर छः वर्ष तक रहता है। कितने वर्ष तक रहता है? सभी हर भाई बहन यहाँ पे कमेंट करेगा, जैसा वीडियो चाहिए वैसा आपको मिलने वाला है, क्योंकि शैशवावस्था आपका जन्म से लेकर छः वर्ष तक रहता है, ठीक है। काफ़ी बार पूछा गया है। अगला प्रश्न अब बात करेंगे कि जो बाल्यावस्था होती है आपकी छः वर्ष से लेके बारह वर्ष तक होती है। ये ध्यान दीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण बातें हैं सभी बातें, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। बाल्यावस्था आपके छः से बारह वर्ष तक होती है। तीसरी मैं बात करूंगा किशोरावस्था की, जो आपकी बारह से अठारह वर्ष तक होती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, तीनों अवस्थाएं आपकी जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं। अब बात करेंगे शैशवावस्था जन्म से लेकर छः वर्ष तक में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो ये ध्यान दीजिएगा, याद कर लीजिएगा, मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट कि शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल किसने कहा, तो वैलेंटाइन ने कहा है। बहुत बार पूछा गया है कि शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है, किसने कहा था? वैलेंटाइन ने कहा है। और यदि आ जाए कि बीसवीं शताब्दी शैशवावस्था की है तो भैया किसने कहा है? क्रो एवं क्रो ने कहा है, ठीक है। बीसवीं शताब्दी शैशवावस्था की है तो समझ लीजिएगा क्रो एवं क्रो ने कहा है। और शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है तो वैलेंटाइन ने कहा है। सीखने का आदर्श काल वैलेंटाइन है और शताब्दी बीसवीं शताब्दी की शैशवावस्था की है, ये किसने कहा? क्रो एवं क्रो कहा है। दो महत्वपूर्ण बातें हैं, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। ये चीज़ें आपको दोनों ये कथन आपको याद कर लेना है, क्योंकि हर बार रिपीटेड क्वेश्चन है ये, ठीक है।
और बात करेंगे कि विकास की गति सबसे तेज शैशवावस्था में होती है, किसने कहा? तो थॉर्नडाइक ने कहा है। ये तीनों कथन आपको ध्यान पूरा काज रट के जाना है, रट के जाना है, नोट्स बना लीजिएगा। मैं एक पहले बताता हूँ, पहला वीडियो एक दो बार देखिए पूरा वीडियो, इसके बाद नोट्स बना लीजिएगा। अवस्थाएं से आपके पाँच से छः नंबर आज पक्के करके जाएंगे आप लोग, ठीक है। तो शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल किसने कहा? वैलेंटाइन ने कहा। बीसवीं शताब्दी शैशवावस्था की है, किसने कहा? क्रो एवं क्रो ने कहा। विकास की गति सबसे तेज शैशवावस्था में होती है, किसने कहा? थॉर्नडाइक ने कहा। अब बात करेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न बाल विकास की अवस्थाओं की विशेषताओं से जो पूछे जाते हैं, यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं साथियों, क्योंकि विशेषताओं से रिलेटेड बहुत बहुत क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। अब बात करेंगे विशेषताओं से संबंधित आपके क्वेश्चनों की, ठीक है। अब यहाँ पे हर भाई बहन के लिए इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, तो अंत तक जरूर देखिएगा, सभी लोगों में शेयर कीजिएगा, ठीक है। पहली अवस्था होती किशोरावस्था की जो विशेषताएं हैं कि स्वयं प्रेम की भावना किस अवस्था में होती है, तो बोल देंगे भैया शैशवावस्था में होती है। स्वकेंद्रित अवस्था शैशवावस्था में मूल प्रवृत्तियों पर निर्भर पुनरावृत्ति, विकास की गति सबसे तेज, अनुकरण करके सीखना शैशवावस्था की विशेषता है। नैतिकता की अधिकता भी आपकी शैशवावस्था की विशेषता है। प्रयास व त्रुटिपूर्ण व्यवहार भी आपकी शैशवावस्था की विशेषता है। वस्तु की प्रधानता भी आपकी शैशवावस्था की विशेषता है। छोटे छोटे शब्दों का प्रयोग भी आपकी शैशवावस्था की विशेषता है। दूसरों पर निर्भर रहना भी आपकी शैशवावस्था में होती है, क्योंकि शैशवावस्था में बालक बहुत ही छोटा होता है, ठीक है। जन्म से लेके पाँच वर्ष तक आपका शैशवावस्था होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बालक बहुत छोटा होने के कारण ही वह दूसरों पर निर्भर रहता है, अपने माता पिता, फैमिली, परिवार पर निर्भर रहता है। और इसमें साथियों चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, ए बी सी डी दे दी गया, तीन अवस्थाएं शैशवावस्था की दे दी जाती हैं, चौथा ऑप्शन नहीं दिया जाता। इसमें से पूछ लिया जाता है कि कौन सा ऑप्शन आपका नहीं है, तो बोल देंगे भैया चौथा ऑप्शन नहीं है। तो कब बता पाएंगे? जब आपको पता होगा शैशवावस्था की विशेषताएं क्या क्या होती हैं। तो स्वयं प्रेम की भावना, स्वकेंद्रित अवस्था, मूल प्रवृत्तियों पर निर्भर, पुनरावृत्ति, विकास की गति सबसे तेज, अनुकरण करके सीखना, नैतिकता की अधिकता, प्रयास एवं त्रुटिपूर्ण व्यवहार। ये काफ़ी बार पूछा गया है कि प्रयास व त्रुटिपूर्ण व्यवहार किस अवस्था की विशेषता है, तो बता देना शैशवावस्था की विशेषता है। वस्तु की प्रधानता पूछ लिया जाए तो हर एक भाई बहन यहाँ पे बताएगा, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो बता देना भैया शैशवावस्था की विशेषता है। छोटे छोटे शब्दों का प्रयोग, क्योंकि शैशवावस्था में बालक बहुत ही छोटा होता है, इसलिए छोटे छोटे शब्दों का प्रयोग करता है, ठीक है। बहुत बड़ा वाक्य नहीं बना पाता, ना ही बोल पाता है एक साथ, और दूसरों पर निर्भर आपका रहता है, तो शैशवावस्था में ही रहता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब बात करेंगे अगला है कि शैशवावस्था की जो विशेषताएं हैं, ठीक है, यहाँ पर देखिए शैशवावस्था की संपूर्ण अवधि में बालक की लंबाई बालिका की लंबाई से अधिक रहती है। ये इंपॉर्टेंट बात है, कई बार पूछा गया है कि शैशवावस्था की संपूर्ण अवधि में बालक की लंबाई जो है बालिका की लंबाई से अधिक रहती है। ध्यान दीजिएगा, यानी कि बालक की लंबाई अधिक रहती किसके, बालिका की लंबाई से। दूसरा है जन्म के समय शिशु इक्यावन सेंटीमीटर का होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि जन्म के समय जो शिशु होता है वह 51 सेंटीमीटर का होता है। यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा, पूरा वीडियो का नोट्स बना लीजिएगा, हो सके तो दो तीन बार वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। अब बात करेंगे शिशु के जन्म के समय भार तीन किलोग्राम होता है। बहुत बार पूछा गया है कि शिशु के जन्म के समय भार कित-, कितने किलोग्राम का होता है, तीन, ढाई किलोग्राम, चार किलोग्राम या एक किलोग्राम। तो आपको जो यहाँ पे बाल विकास की अवस्थाओं में जो आपकी बात की गई तो तीन किलोग्राम की बात की गई है। तो ऐसा क्वेश्चन आ जाए, अगर ऑप्शन में आ जाए कि एक, दो, तीन, चार, तो आपको क्या तीन किलोग्राम में क्लिक करना है, ठीक है। और जन्म के समय शिशु कितनी की लंबाई कितनी होती है तो इक्यावन सेंटीमीटर होती है, इसको भी आपको क्लिक कर लेना है। अब बात करेंगे अगले प्रश्न की जो बहुत बार आप पूछा जाता है कि शैशवावस्था की विशेषताओं में कि जन्म के समय शिशु सामाजिक प्राणी होता है कि नहीं। भैया उत्तर आ, ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो उत्तर नहीं लगाना है, क्योंकि जन्म के समय शिशु सामाजिक प्राणी नहीं होता है, समाज के लिए प्राणी नहीं होता है, क्योंकि वह तो जन्म लिया है अभी, ठीक है। वो जन्म लेते ही आपका सामाजिक प्राणी नहीं बन पाता है, वो एक पारिवारिक प्राणी बन पाता है, ठीक है, सामाजिक नहीं बन पाता क्योंकि समाज से मिल नहीं पाता है, केवल परिवार से ही मिलता है, माता पिता से मिलता है, तो पारिवारिक प्राणी कहलाएगा, ठीक है। तो आपका सामाजिक प्राणी नहीं कहलाएगा। बहुत बार क्वेश्चन में से पूछे जा चुके हैं। अब बात करेंगे अगले प्रश्न की, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे कि मनुष्य को जो कुछ बनना होता है प्रारंभ के चार या पाँच वर्ष में ही बन जाता है। आप ये देखे होंगे, ये बहुत बार आपका कथन पूछा गया है, तो यह कथन किसने कहा है, तो फ्रायड ने कहा है। फ्रायड ने कहा है आपका कि मनुष्य का जो कुछ भी बनना होता है वह चार या पाँच वर्ष में बन जाता है, ठीक है। अगला है कि चार या पाँच वर्ष के बालकों में अपने छोटे भाइयों एवं बहनों या साथियों की रक्षा करने की भावना होती है, किसने कहा है, तो भैया वैलेंटाइन ने कहा है। काफ़ी काफ़ी बार आपने देखा होगा, अगर बहन बड़ी हो या भाई बड़ा हो, अगर उसके भाई बहन को कोई मारता है ना तो वो उसकी रक्षा करेगी, उसको बताएगी या उसको डंडा लेके मारने दौड़ जाएगी। तो ये होती है चार से पाँच वर्ष के बालकों में अपने छोटे भाइयों बहन का, अगर बड़ा है तो छोटों के लिए क्या है, उसकी रक्षा करने की भावना होती है। तो यह किसने कथन कहा, तो आपके वैलेंटाइन ने कहा, ध्यान दीजिएगा, बहुत बार पूछा गया है। अब बात करेंगे बाल्यावस्था की। बाल्यावस्था की जो अवस्था होती है छः से बारह वर्ष तक की होती है। जीवन का सबसे अनोखा काल ही अवस्था, अनोखा काल क्या है आपका, बाल्यावस्था है। ध्यान दीजिएगा, बहुत बार पूछा गया है कि जीवन का सबसे अनोखा काल बाल्यावस्था है आपका, ठीक है। अब बात करेंगे बाल्यावस्था की विशेषताओं की बात करेंगे।
तो पहली आपकी विशेषता होती है, इस अवस्था में बालक जिद्दी विरोधात्मक आज्ञा ना मानने वाला अधिकारी व्यवहार करता है। जिद्दी प्रवृत्ति का होता है। कई बार पूछा गया कि बालक जिद्दी प्रवृत्ति का होता है, कौन सी अवस्था की विशेषता है, तो बता देना भैया बाल्यावस्था की विशेषता है। बालक खिलौने से ज़्यादा पसंद करता है बाल्यावस्था में, जिज्ञासा बहुत होती है बाल्यावस्था में, नकल करने की प्रवृत्ति अधिक होती है बाल्यावस्था में, भाषा का विकास होता है आपका बाल्यावस्था की विशेषता है। बालकों को दोस्त बनाना अच्छा लगता है बाल्यावस्था में ही। अमूर्त वस्तुओं के बारे में सोचना ही आपके बाल्यावस्था की विशेषता है। शरारत ज़्यादा करता है बच्चा बाल्यावस्था में ही करता है। समूह में रहना पसंद करता है बाल्यावस्था में ही। बाल्यावस्था में हमेशा समूह में खेलना पसंद करते हैं, क्योंकि बालक छः से बारह वर्ष तक हो जाता है, जानने समझने लगता है परिवार समाज, ठीक है, जहाँ रह रहा अपने, ठीक है, तो अपने आसपास स्कूलों से सभी बच्चों से अपने दोस्तों से क्या है, प्रेम की भावना करता है, समूह में रहना पसंद करता है। बालक स्वयं से संबंधित अधिक बातें करता है, अपने से बारे में बताया कि मैंने ये ये खाया है, मेरे को ये पसंद है, मैंने क्रिकेट खेला, आज मैंने सेंचुरी मार दी क्रिकेट में, ठीक है, मैंने आज यहाँ पे गया, मैंने इतना जंप कर लिया, आज मैंने तीन फुट जंप कर लिया। तो ऐसे बच्चों में क्या है, बालक के स्वयं से अधिक बातें करते हैं, अपने आप में बात करते हैं, ठीक है, आप अपने बारे में बात करते हैं ज़्यादातर, मेरी मम्मी ने ये बनाया, मेरे पापा ने ऐसा किया, ऐसे बातें होती हैं तो आपकी कौन है, बाल्यावस्था में ही बात होती है। और अगर काफ़ी बार पूछा कि बाल्यावस्था की विशेषताएं आपकी हो जाती हैं कि निरुद्देश घूमने की अवस्था, यानी कि उनका कोई उद्देश्य नहीं होता है घूमने का, बिना ऐसे ही घूमते रहते हैं, तो आपकी बाल्यावस्था वाली ऐसी कौन सी अवस्था होती है, तो बाल्यावस्था होती है। मिथ्या परिपक्वता की अवस्था बाल्यावस्था में होती है। झूठ बोलने की अवस्था भी आपकी बाल्यावस्था होती है, क्योंकि इनको ज्ञान नहीं होता कि सत्य असत्य का ज़्यादा ज्ञान नहीं होता है, ठीक है। संस्कारों की अवस्था, नैतिक विकास की प्रारंभ, गोल्डन एज करके सीखने का आदर्श काल, गंदी अवस्था, प्रतिबंधात्मक समीकरण की अवस्था और विकास में स्थिरता, ये बाल्यावस्था की आपकी विशेषताएं हैं। हर भाई बहन यहाँ पे क्या करेगा, जाके नोट्स जरूर बनाएगा, क्योंकि यहाँ से आपके पाँच से छः नंबर पक्के हो जाएंगे। केवल एक ही वीडियो में ऐसा वीडियो हम आपके लिए ला रहे हैं, ठीक है। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आज ही चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और हो सके तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जो नेक्स्ट चैप्टर आए वो आपको आसानी से इनबॉक्स से मिल जाएगा। तो ये महत्वपूर्ण बाल्यावस्था की विशेषताएं हुई। यथार्थवादी दृष्टिकोण भी बाल्यावस्था की विशेषता है। और बहिर् बहिर्मुखी विकास एक बहुत बार पूछा गया है कि बहिर्मुखी विकास की अवस्था की किस अवस्था की विशेषता है, चार ऑप्शन दे दिए गए, ठीक है, बाल्यावस्था, किशोर किशोरावस्था, ठीक है, शैशवावस्था या इनमें से कोई नहीं। तो बाल्यावस्था है आपका बहिर्मुखी विकास की किस अवस्था की विशेषता है, तो बाल्यावस्था की विशेषता है। अब बात करेंगे साथियों, हर भाई बहन यहाँ पे नीचे कमेंट करेगा वीडियो कैसा लगा हो, लाइक कमेंट जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो तीसरा देखेंगे किशोरावस्था आपकी अवस्था होती है जो बारह से अठारह वर्ष होती है। शैशवावस्था दोस्तों जो होती है आपकी एक से छः होती है, ठीक है।
और छः से बारह आपकी कौन सी अवस्था होती है? तो देखेंगे आपकी किशोरावस्था होती है, ठीक है। छः से बारह आपकी कौन सी अवस्था होती है? तो सभी लोग जानते हैं छः से बारह आपकी होती है किशोर बाल्यावस्था होती है और किशोरावस्था आपकी होती है बारह से अठारह वर्ष, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा, हर एक महत्वपूर्ण यहाँ पे टॉपिक है आपके लिए एग्जाम के दृष्टि से, ठीक है। तो तीसरे किशोरावस्था में बात करेंगे कि किशोरावस्था सबसे कठिन काल का है, किसने कहा है? किशोरावस्था जो है सबसे कठिन काल होता है, तो यह आपने किलपैट्रिक ने कहा है, ध्यान दीजिएगा, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। और किशोरावस्था में जो बारह से अठारह अवस्था होती है, बहुत ऊंची आकांक्षाएं उत्पन्न होना, यानी कि इसी अवस्था आपकी किशोरावस्था ऐसी अवस्था होती है, यहाँ पर आप सोचते हैं कि मुझे एम एस धोनी बनना है, मुझे विराट कोहली बनना है, मुझे अमिताभ बच्चन बनना है, मुझे अंबानी जैसे बिजनेस करना है, मुझे टीचर बनना है, मुझे डॉक्टर बनना है। आपकी किशोरावस्था ही ऐसी अवस्था होती है जो बहुत ऊंची आकांक्षाएँ उत्पन्न करती हैं, ठीक है। तो ये आपकी काफ़ी बार पूछा गया है क्वेश्चन की बहुत ऊंची आकांक्षाएं उत्पन्न होती हैं, तो आपकी कौन सी किशोरावस्था भी ऐसी अवस्था होती है, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पे इंपॉर्टेंट यानी कि आत्मकेंद्रित अवस्थाओं की जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, महत्वपूर्ण यहाँ पे किशोरावस्था से संबंधित क्वेश्चन की बात करेंगे जो बहुत बार पूछे गए हैं। देखिए तनावपूर्ण अगर आ जाए कि तनावपूर्ण एवं क्रोधपूर्ण व्यवहार आपके किशोरावस्था में होता है, तनावपूर्ण भी रहता है, क्रोधपूर्ण भी रहता है। और समायोजन करना भी आपका किशोरावस्था की विशेषता होती है। और संवेग में जटिलता भी आपकी क्या किशोरावस्था में ही होती है, तो ध्यान दीजिएगा, बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन, यहीं से आते हैं और कहीं से नहीं आते हैं, ठीक है। और कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं बात करेंगे आपकी किशोरावस्था से संबंधित जो विशेषताएं हैं। किशोरावस्था जो विशेषताएं की विपरीत लिंगों की तरफ आकर्षित होना ही आपकी किशोरावस्था की यही विशेषता है, ठीक है। किशोरावस्था में, में ही ऐसा होता है। बसंत काल भी आपकी किशोरावस्था में, ठीक है। कठिन काल की जो किसने कहा है, किलपैट्रिक ने कहा है, कठिन काल आपका किशोरावस्था कहलाता है। कभी बार पूछा है कठिन काल किस अवस्था की विशेषता है, तो भैया बता देना कठिन काल किस अवस्था का है, तो बता देना शैशवावस्था का है। अब बात करेंगे अगले कि नाजुक आपराधिक प्रवृत्तियों को बढ़ावा के आपका क्या है, शैशवावस्था में है, ठीक है। तो देखिए किसने कहा है, तो वैलेंटाइन ने कहा है। किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है, किसने कहा है, रास ने कहा है। संघर्ष तनाव तूफान की अवस्था है, स्टैनले हॉल ने कहा है। ये ध्यान दीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा आज, ठीक है, नोट्स बना लीजिएगा, हो सके तो वीडियो दो तीन बार भेजिए, दो तीन बार जरूर देखिएगा, जितना हो सके उतने बार देखिएगा, क्योंकि इन्हीं क्वेश्चन को आपके पाँच से छः नंबर कंफर्म करेंगे। और जो हम प्रैक्टिस सेट चैनल पे कराते हैं, क्योंकि ये स्टडी से रिलेटेड चैनल है, कोई अदर वीडियो नहीं आता, नए सिलेबस के आधार पर आता है, जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन्हीं क्वेश्चन पे यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। अगर आप हमारे सारे प्रैक्टिस सेट अटेंड कर रहे हैं तो 120 प्लस स्कोर आप ज़रूर कर पाएंगे आउट ऑफ 150, ठीक है।
150 में 120 नंबर सेलेक्ट लाना कोई बड़ी कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। उसके कारण आपको मेहनत करना पड़ेगा। मेहनत क्या करना है, कुछ नहीं, प्रैक्टिस सेट करना है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखना है। जितना क्वेश्चन हो सके उतना क्वेश्चन करिए, प्रैक्टिस करिए, मॉडल पेपर अटेंड करिए, वहाँ पे सॉल्व कीजिए। तो पहले एक बार प्रैक्टिस सेट देख लीजिए हमारा, इसके बाद आप मॉडल पेपर अदर क्वेश्चन आप देखते रहें, ठीक है। इससे आपका प्रैक्टिस होगा और ज़रूर 120 प्लस को ज़रूर करेंगे। चाहे आपकी भारत की किसी भी स्टेट से आज CTET का पेपर दे रहे हो, MPTET, UP TET, are reet का एग्जाम दे रहे हो, kvs का दे रहे हो, शिक्षक पात्रता परीक्षा किसी को दे रहे हो, टीचर एबिलिटी टेस्ट का भी पेपर दे रहे हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि शिक्षण शास्त्र सभी के लिए एक समान होता है, ठीक है। अब बात करेंगे, देखिए यहाँ पे प्राथमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा से विशेष ये आपको वीडियो के लिए बनाया गया है कि बाल विकास की अवस्था में शैशवावस्था आपके देखिए कब से कब होता है। शैशवावस्था होता है जन्म से लेकर छः वर्ष तक, ध्यान दीजिएगा काफ़ी बार पूछा गया, जन्म से लेकर छः वर्ष तक शैशवावस्था। बाल्यावस्था होता है छः से बारह वर्ष तक होता है और किशोरावस्था आपका बारह से अठारह वर्ष होता है। ध्यान दीजिएगा एक क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जाता है वर्षों से, ठीक है। तो संपूर्ण फैक्ट आपका रहा ये बाल विकास के अंतर्गत जो आपकी अवस्थाएं होती है, और ये वीडियो आपके पाँच नंबर जरूर पक्का कर देगा। अगर इसी तरह पीडीएफ फाइल भी पाना चा, पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ग्रुप है, या कि व्हाट्सएप ग्रुप भी हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दीजिएगा वीडियो में, तो वहाँ से आपके ज्वाइन हो सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा हो लाइक कमेंट करके जरूर बताएं। और डेली प्रैक्टिस यहाँ पे मैथ्स की प्रैक्टिस भी आपको मिलेगी, शिक्षा साथ बाल विकास की मिलेगी, ईवीएस पर्यावरण के काफ़ी सारे मैंने वीडियो बना के रखे हैं, तो प्रैक्टिस सेट उनको जरूर देखेगा। सारे प्रैक्टिस सेट आपके N C E, N C E क्या।